तो अब देखिए क्यों मना किया जाता है कि हमें बैक एक्सटेंशन नहीं करना, bhujangasana नहीं करना, क्योंकि जब हमारे यंग एज होती है तो उसमें हमारा जो डिस्क का लेवल होता है, ये हमारे यहाँ वर्टिब्रल डिस्क, ये देखिए ये सारे जो डिस्क हैं इसमें फ्लूइड होता है, न्यूक्लियस पल्पोसस है वो बहुत हेल्दी होता है, उसमें वाटर कंटेंट जो है वो ज़्यादा होता है, इसलिए वर्टिब्रा के बीच में जो स्पेस चाहिए वो बनी रहती है। अब जैसे जैसे एज बढ़ती है तो डिजनरेशन भी आती है, डिस्क का स्पेस जो है वो कम हो जाता है। अब जब डिस्क का स्पेस कम होगा तो वर्टिब्रा दोनों पास पास आ जाएंगे, जब वो पास पास आएंगे तो पीछे से ये हमारा जो फेसेट जॉइंट है इस पे प्रेशर पड़ना शुरू हो जाता है। अब अगर इस पे ऑलरेडी प्रेशर है तो हम बैक एक्सटेंशन करके उस पर और प्रेशर क्यों डालें? इसी की वजह से लोगों की नर्व भी प्रेस होती है, उनको पेन भी ज़्यादा होता है। तो एक तो ऑलरेडी भगवान ने ये जो हमारा लोडोटिक कर्व है ये मेंटेन किया हुआ है, ये देखिए इस तरह से हम सबके ऊपर ये कर्व होता है, कईयों का फ्लैट भी होता है, उसमें भी कोई घबराने वाली बात नहीं है। स्ट्रेटनिंग ऑफ लंबर लोडोसिस या लॉस ऑफ लंबर लोडोसिस लिखा होता है, उसमें भी घबराने वाली बात नहीं है। तो ये हमारा जो कर्व अगर ऑलरेडी है तो उसको बार बार हम ऐसे पीछे जाके, इवन के जब हमारी एज कम ज़्यादा हो रही है, डिस्क डिजनरेशन हो रही है, तो बार बार पीछे जाके हम उसकी और स्पेस कम ना करें, ये हमारे लिए बेनिफिट रहेगा। तो इसलिए back extension, cobra pose, bhujangasana इसको 45 इयर्स के बाद थोड़ा कम कर देना चाहिए।